तो दोस्तों इससे अच्छा मोका आपके लिए नहीं हो सकता है, काफी अच्छी जोब रहती है, इंडियन आर्मी में आपको मोका मिल रहा है, ऐसे civil engineer काम करने का, तो इसकी में detailing पूरी आपको कर देता हूँ, क्या-क्या इनकी requirement है, क्या-क्या आपको कहाँ apply करने है, और पूर इसमें काफी अच्छा यह है, कि female candidates भी apply कर सकती है, और male candidates भी apply कर सकती है, तो इसकी detailing में आपको करता हूँ, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारी जो website पर उस पर आगे है, यहाँ पर पूरी detail आ लिए, यहाँ website लिखा हुआ है, यह इसकी notification का है, तो download कर लेते हैं, और य windows भी apply कर सकते हैं, जिनके मतलब जो लगा लो husband यहाँ कुछ personal died हो चुके है, तो वो इसके लिए भी, उनके लिए लेक से पोस्टें, वो मैं बता दाओं आगे, तो इसमें सबसे पहली चीज है, age देखना, जो women, men के लिए रहेगी, वो रहने वाली है, 20 से 27 साल उमर आपकी ह होगी, तो आप eligible होते हो, और SSE Tech, Tech की बात करें, टेकनिकल में, 60 पोस्टें है, men के लिए, और 31 पोस्टें है, women के लिए, तो बहुत अच्छी पोस्टें है, और इसके लिए ज़रूर reply आपको करना चाहिए, और मैं अगर आपको बताओं, अगर आपने civil engineering की है, mechanical, electronics, किसी भ architectural में, तो आप eligible हो जाओगे, और AICT से recognized university आपकी होनी चाहिए, तो आप इसके लिए apply कर सकते हो, यह हो गया, civil वालों के लिए, basic मतलब जो detail मांगी जाती है, basic तो इन्होंने technical graduation degree आपकी होनी चाहिए, वो इन्होंने का हुआ हुआ, बाकि इसमे salary बहुत अच्छी है, women के लि आपकी होनी चाहिए, एक vacancy रहेगी, और अगर non-tech हो, non-UPSC हो, अगर आपको graduation किसी field में, तो आप eligible इसके लिए हो जाती हो, तो बहुत अच्छा मोका है, तो इसकी और detailing में आपको कर दूँ, तो training इसकी रहती है, 49 हफतों की यह training रहेगी, जिसमें आपको काफी सिखा जात है, और यह totally unpaid होती है, मतलब आप से कुछ नहीं लिया जाएगा, आप government आपकी training करवाती है, cost of training कर रहे है, यह पूरी detail पढ़ लेना एक बार, और lieutenant की post पे आप जाने वाले हो starting में, और यह बहुत अच्छा मोका होता है, कि आपको starting ऐसे मिल रहे है, और military service पे, फिर stipend, मतल salary तो matter नहीं करती है, मेरे ख्याल में, अगर आप Indian Army पहुंच के salary क्या करनी है, rank होता है, और जिसमें आपको salary भी काफी अच्छी मिलेगी, और अगर हम बात करते हैं, इसमें आपका SSB रहते है, SSB क्या रहेगा, मतलब आपके जो भी exam में marks है, जो degree में marks बनते है, उनके basis पे आपकी married list बनेगी, उस married list पे basis पे आपको बुलाया जाएगा interview के लिए, वहाँ आपका SSB होता है, तो उदर से ही आपकी selection होती है, और इसको apply करने के लिए आपके क्या करना है, इनके official website जो है, Indian Army.in, यहाँ पे जाके आपको apply and login पे click करना है, वहाँ registration करना है, फिर basic information बनी हो तो मैंने खुद दिया हुए SSB interview, और fourth round में निकल चुका था मैं, काफी, मतलब थोड़े tough रहते है, tough in the sense, जब group discussion बगरे रहते है, तो आपका knowledge अच्छा होना चाहिए, तो उसी में दिक्कत थोड़ी मेरे ख्याल में आती है, और आपको इसके लिए prepare करना चाहिए, मोग का दवारा नहीं मिलता है, और हर एक बच्चे को मैं कहूंगा जो fresher है, तो उनको SSB जरूर देना चाहिए, SSB से बहुत अच्छी चीज़ी है, देखो, इन्होंने पूरा selection process भी बताया होगा है, कि शौटली स्टीट को ऐसे basis पे लिए जाएगा, यह सब चीज़ी है, center allotment अच्छी जवाब है, जरूर एपलाई दरो, thank you